अच्छा मेरा एक भाई मुझसे बार बार कमेंट करके कह रहा है, भैया SELF ESTEEM पर एक वीडियो बनाओ, डिटेल्ड वीडियो बनाओ, selfrespect पर, आत्मसम्मान पर वीडियो बनाओ। आज कुछ बहुत ज़रूरी, बहुत गहरी बातें बताऊंगा जो आपके व्यक्तित्व को बहुत ऊंचा उठा देंगी, आत्मसम्मान को, आत्मविश्वास को, आपकी SELF ESTEEM को बहुत ऊंचा उठा देंगी। आपने ये तो सुना होगा कि आधे मन से हाँ मत बोलो, मना कर दो पर आधे मन से हाँ मत बोलो। मैं आपको कहता हूं आधे मन से ना मत बोलो, कोशिश करके गिरो पर कोशिश जरूर करो। हो सकता है आज आप परफेक्ट नहीं हो, पूर्ण नहीं हो, वेल ट्रेन्ड नहीं हो, उतने समझदार नहीं हो, उतने संसाधन आपके पास ना हो और लोग आपसे बेहतर प्रतीत हो रहे हो, फिर भी आपके अंदर वो दम होना चाहिए, वो ताकत होना चाहिए अपने सपनों के लिए, अपनी इच्छाओं के लिए लड़ने का, प्रयास करने का, खुद पे भरोसा करने का कि मैं कर सकता हूं। थोड़ा समय ज्यादा लग जाए, प्रैक्टिस करनी पड़े, बार-बार गिरना पड़े, पर मैं कर सकता हूं। इस दुनिया में सफलता से ऊपर है प्रयास कर पाने की शक्ति होना, वो दम होना, वो आत्मसम्मान, आत्मविश्वास होना। Loser is a person who sits outside the ground and cries that he couldn't play. The one who plays, fails, loses is not a loser, he is a player. मैदान में उतरने वाला हमेशा खिलाड़ी कहलाता है, और जिसमें मैदान में उतरने का ही दम नहीं है वो है हारा हुआ इंसान। जब तक गिरोगे नहीं, प्रैक्टिस नहीं करोगे, मैदान में उतरोगे नहीं, तब तक सीखोगे कैसे, बेहतर कैसे बनोगे, संसाधन जुटा पाने की शक्ति कहां से आएगी? तो लोगों को निराश करना सीखो, खुद को निराश करना सीखो, सपने टूटते हुए देखना सीखो, उसकी आदत डालो, सफलता भी मिलेगी, बल भी मिलेगा, आत्मसम्मान भी मिलेगा। दोस्तों, जो प्रयास ही नहीं कर पाते, सिर्फ डर के मारे कि मेरे से नहीं हो पाएगा, बदनामी हो जाएगी, लोग हंसेंगे, उस इंसान का आत्मसम्मान, उसकी SELF ESTEEM हमेशा कम रहेगी, वो कांपता हुआ रहेगा, लोगों से डरेगा। आपका सबसे बेहतरीन मित्र आपके बाद होना चाहिए एम्बैरेसमेंट, शर्मिंदगी। जितना आपको लोग रिजेक्ट करें, क्रिटिसाइज करें या आप पर हंसे, और आपने उस चीज को वैल्यू नहीं दी, अपने आत्मसम्मान पर नहीं लिया, उतना ही आपका आत्मसम्मान ऊंचा उठते चले जाएगा। आप उसके बावजूद भी निष्ठावान रहे, कर्मयोगी रहे, अपना काम करते रहे, प्रयास करते गए, फैसले लेते गए, आपका आत्मसम्मान बढ़ते चले जाएगा। सही राह पर चल रहे हो, जितना भी लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं, आपकी बुराई कर रहे हैं, आपसे नफरत कर रहे हैं, गिर गए, फेल हो गए तो शर्मिंदगी का लोग एहसास दिला रहे हैं और आप नहीं हुए शर्मिंदा, आप उस चीज को अपना चुके हो, उतना ही आपका आत्मसम्मान ऊंचा उठेगा दोस्तों। तो जब भी शर्मिंदगी होती है किसी भी कारण से, या लोग एहसास दिलाते हैं शर्मिंदगी का, किसी फेलियर से, रिजेक्ट होने से, तो उसको नकारात्मक भाव से नहीं देखना, सकारात्मक तरीके से देखना है।
ये शर्मिंदगी मेरी मजबूती के लिए ज़रूरी है। ये मेरी परीक्षा है कि मैं खड़ा हूँ या नहीं खड़ा, आगे बढ़ रहा हूँ नहीं बढ़ रहा। जितना ये मुझे शर्मिंदा करने की कोशिश करेंगे और मैं रुका नहीं, उतना ही मैं स्पीड से आगे बढ़ जाऊँगा। जीवन का सबसे लास्ट ऑप्शन, सब कुछ खत्म होने के बाद भी, सब कुछ बिगड़ने के बाद भी है, देख लूँगा। मर जाता हूँ नहीं है, सब छोड़ देता हूँ नहीं है, सब खत्म हो गया नहीं है, देख लेंगे, जो होगा देख लेंगे, कुछ ना कुछ कर लेंगे। नौकरी चली जाए, अनएम्प्लॉयड हो जाओ, अकेले पड़ जाओ, सब छोड़कर चले जाए, पूरी दुनिया के खिलाफ तुम्हें अकेले ही युद्ध करना पड़े, जीवन में जो जो भी मिला था सब कुछ तुमसे छीन लिया जाए, सूद समेत, जिस पोजीशन पे बैठे थे जमीन पे गिरा दिया जाए। आपका अंतिम मकाम, अंतिम फैसला, अंतिम युद्ध वही है, देख लेंगे, जो होगा देख लेंगे, कुछ ना कुछ कर लेंगे, गुजारा चला लेंगे। ये आपका बेस है, आपकी फाउंडेशन है जो बहुत मजबूत होनी चाहिए। ये मजबूत होगी, खुद पर विश्वास होगा कि देख लेंगे, हाथ पैर दिए हैं ईश्वर ने, ऊर्जा दी है, बुद्धि दी है, हर परिस्थिति में गुजारा चला लूँगा, इतना भरोसा खुद पर होगा तो आपकी फाउंडेशन के ऊपर, आपकी नींव के ऊपर सौ मंजिल की इमारत भी खड़ी हो जाएगी दोस्तों। सिर्फ ये सोच आपको मुश्किल से मुश्किल परिस्थिति में कमजोर नहीं पड़ने देगी। जीवन में कई बार बहुत मुश्किल परिस्थिति आ जाती है, इंसान इतना फंस जाता है, चारों तरफ से सब गलत हो रहा होता है, लगता है कि जीवन खत्म। पर जिसके पास ये सोच है, हाथ पैर सलामत है, कुछ ना कुछ कर लेंगे, मरेंगे थोड़ी, कैसे भी जी लेंगे, वो इतनी परवाह नहीं करेगा। वो लड़ेगा, खुल के लड़ेगा, मुक्त होके लड़ेगा, क्योंकि उसे पता है इस मैदान से बाहर भी जीवन है। यहां खेलने आया हूँ, हार सकता हूँ, मर नहीं सकता, यहाँ के बाहर जाके भी शांति से पेड़ की छांव में बैठ जाऊँगा, दो रोटी खाई लूँगा, सो जाऊँगा। आपको विश्वास है कि जीवन रूपी एक कहानी मिली है, इसमें ऊँचे से ऊँचा पड़ाव, नीचे से नीचा पड़ाव आ जाए, कहानी आगे बढ़ती रहेगी, मैं आगे बढ़ता रहूँगा, अपना गुजारा चलाता रहूँगा कैसे भी। यह सोच रखोगे तो दुनिया को आत्मविश्वास से और आत्मसम्मान से देखोगे। कोई कितना ही बड़ा आदमी हो, बड़ा मुकाम हो, बड़ी चीज हो, चौड़े होकर देख पाओगे दोस्तों। हर इंसान को खुद को खुद के लिए डिफाइन करना चाहिए। आप जानो तो सही आप कौन हो, बिना जाने ही जीते जा रहे हो। जो लोग बोल रहे हैं मान लिया, लोगों ने कहा तू गधा है, गधा मान लिया, किसी ने कह दिया समझदार है, खुश हो लिए, फिर किसी ने कह दिया तेरे बस की कुछ नहीं है, फिर मान लिया। Define yourself and define positively. अपने जीवन का मतलब तय करो, अपने आप को बताओ मेरा जीवन क्या है और सकारात्मक रूप से बताओ। खुद की ही एक पॉजिटिव पिक्चर क्रिएट करो अपने ही मन में कि मैं ये हूँ, मैं ऐसा हूँ, मैं बलशाली हूँ, मैं कर्मयोगी इंसान हूँ, हार सकता हूँ पर रुक नहीं सकता। मैं वो इंसान हूँ चाहे सौ लोग मेरे किसी अपने के खिलाफ खड़े हो, मैं उसके साथ खड़ा मिलूंगा। मैं वो इंसान हूँ जिसमें बल है, जिसमें दम है अपने सपनों के लिए लड़ने का, मेहनत करने का।
चाहे सपने पूरे ना हो। साथ ही अपने जीवन की अच्छाइयाँ डिफाइन करो। हाथ पैर ईश्वर ने सलामत दी है, ऊर्जा दी है, बुद्धि दी है, माता पिता पढ़ाई लिखाई करवा पाए, मेरे पास कम से कम फोन की सुविधा उपलब्ध है, जिस देश में रह रहा हूं वहां युद्ध नहीं छिड़ा हुआ, जान बचाते नहीं घूम रहा हूं, कुछ कर्म कर पा रहा हूं, घर का गुजारा ही चला पा रहा हूं, पिछले क्षण से इस क्षण में जिंदा आ गया हूं, नया मौका मिला है जीने का, आगे बढ़ने का। खुद को बताओ कि आप क्या क्या चीज अच्छी कर लेते हो। मैं ड्राइंग करने में अच्छा हूं, गाना थोड़ा सा अच्छा गा लेता हूं। समझा दो खुद को कि मैं मानसिक तौर पर मजबूत इंसान हूं, ऐसा ही जीवन जीऊंगा। मैं डिजर्विंग हूं, मैं खुशियां डिजर्व करता हूं, दुख डिजर्व नहीं करता। खुशियां मिल जाएंगी, उन्हें पाना मेरा हक है, मेरा जीवन का सच है। मैं ऐसा इंसान हूं जो लोगों को प्रेम बांटता है, सबकी मदद करने वाला इंसान। नहीं भी होना इनमें से कुछ, हो सकता है मानसिक तौर पे थोड़े से कमजोर हो, थोड़ा सा डर लगता हो, लोगों की इतनी मदद ना करते हो, नहीं भी हो तो भी डिफाइन कर दो मैं ऐसा हूं। आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, यही आपके भविष्य का सच है। आपको सिर्फ वहां तक चल के जाना है, कैसे जाना है वो आज आप तय कर लोगे, उस हिसाब से कर्म करने हैं, निरंतर कर्म करके और वो चीज पा लेनी है, वैसा बन जाना है। और इसके लिए सबसे जरूरी है जो एक नेगेटिव सेल्फ इमेज आपने अपने लिए बना रखी है ना, सालों से बना रखी है लोगों की वजह से। एक साल आपको स्कूल में लोगों ने बुली करा, शरीर के लिए, आपकी किसी भी मानसिक कमजोरी के लिए, पढ़ाई में बहुत स्ट्रांग नहीं थे उसके लिए बुली करा, तो आपने एक सेल्फ इमेज बना ली कि मैं वही हूं, मैं कमजोर हूं, मैं बुरा दिखता हूं, मेरा जीवन कम है। या एक साल फेल हो गए, एक एग्जाम दिया क्लियर नहीं कर पाए, दोस्तों का सिलेक्शन हो गया मॉडलिंग में, स्कूल में, कॉलेज में, आपका नहीं हुआ। बहुत कारण होते हैं हम पर, बहुत चीजें बीतती है और हम अपनी एक सेल्फ इमेज बना लेते हैं, ना जानते हुए भी अपने अवचेतन मन पर उस बात को छाप देते हैं कि मैं ऐसा हूं, मैं खुशियों का हकदार नहीं हूं। चार बार जीवन में खुशियां नहीं मिली, दो चीजें जो सबके पास है आपको हो सकता है नहीं मिली, तो आपको लगता है कि मैं खुशियों का हकदार नहीं हूं, मैं दुखों का हकदार हूं। वो बात आपके अवचेतन मन पर छप जाती है जो ब्रह्मांड से जुड़ा हुआ है। एक साल फेल हो गए, मैं कभी पढ़ाई में इंटेलिजेंट नहीं हो सकता, टॉप नहीं कर सकता, पढ़ाई में अव्वल नहीं आ सकता, ये सेल्फ इमेज बना लिया। बचपन में कुछ लोगों ने आपको लुक्स के लिए बुली कर लिया, तो आपको यह एहसास होता है मैं बदसूरत हूं, बदशकल हूं, मुझे कोई पसंद नहीं करेगा, कोई प्यार नहीं करेगा, मैं प्रेम के लायक नहीं। सबसे पहले उस नेगेटिव सेल्फ इमेज को हटाकर फेंकना है, वो झूठ है। खुद को बोलो वो लोगों से, कुछ परिस्थितियों से प्रभावित है, सत्तर साल के जीवन में सत्तर दिन की किसी चीज से प्रभावित है, वो जायज नहीं है। खुद को बोल दो मैं एक इंटरेस्टिंग इंसान हूं। खुद को वैसे देखना शुरू कर दो, लोग मुझसे बात करना चाह रहे हैं, मैं अच्छे से बात कर पा रहा हूं, क्या करना है? अच्छी किताबें पढ़नी, अच्छी वीडियोस देखनी, ज्ञान अर्जित करना है, डेली थोड़ा थोड़ा करना है, कुछ महीनों में वहां पहुंच जाओगे। भरोसा होना चाहिए कि मैं वो हो जाऊंगा, तो अपने आप कर्म करोगे, अपने आप मन करेगा कर्म करने का। कभी भी खुद को अस्थाई चीजों के लिए, अस्थाई विषयों के लिए या भौतिकवादी विषयों की वजह से डिफाइन मत करना, जज मत करना। हमेशा खुद को उनसे ऊपर देखो।
आप कोई सेल पर लगी हुई आइटम नहीं हो जिसकी औकात उस पर लगा रेट तय करता है। आप एक बुद्धि हो, एक आत्मा हो, एक सालों साल की कहानी हो, उन सबसे बहुत ऊंचे हो। खुद को वैसे ही डिफाइन करो और बार-बार उस डेफिनेशन को पढ़ो, समझो मैं ऐसा हूं। यह आपके अवचेतन मन पर, सबकॉन्शियस माइंड पर बहुत गहरा प्रभाव डालेगा और धीरे-धीरे आपके जीवन में वही सकारात्मकता आने लगेगी। आप उस हिसाब से एक्शन लेने लगोगे, फैसले लेने लगोगे। अगर आपको यकीन हो गया कि आप मेंटली स्ट्रांग हो, आप हार नहीं मानते, तो मुश्किल परिस्थिति में आप आगे बढ़ो। और यकीन हो गया कि मैं कमजोर हूं, तो छोटी सी परिस्थिति को देखकर भाग लोगे। क्या चाहिए आपको बताओ? हमेशा अपनी भावनाओं को डिफ्रेंशिएट करो, इमोशंस को डिफ्रेंशिएट करो। या तो वो आपका अहंकार है, आपकी ईगो है, या वो आपका आत्मसम्मान है, आपका SELF ESTEEM है। ज्यादा अहंकार मतलब ज्यादा आत्मसम्मान नहीं होता, ज्यादा अहंकार मतलब आत्मसम्मान की कमी होना होता है दोस्तों। जो इंसान बहुत अमीर है, उसकी जड़ें बहुत गहरी है, बहुत अच्छा पैसा है, बहुत मेहनत से अर्जित किया है, उसे कभी भी शो ऑफ ब्रांड पहनने की जरूरत नहीं होगी खुद को अमीर दिखाने के लिए। गुच्ची की मोटे वाली बेल्ट पहनकर वो नहीं घूमेगा, उसको आप साधारण पैंट शर्ट में देखोगे। मूर्खों के आगे खुद को बड़ा दिखाना आत्मसम्मान या SELF ESTEEM नहीं है, वो सिर्फ अहंकार है, खोखला अहंकार, फ्रेजाइल ईगो है। सड़क चलते किसी इंसान से लड़कर खुद को उससे ऊंचा साबित कर देना, बलशाली साबित कर देना आपका आत्मसम्मान नहीं है। उसके एक जवाब का दस जवाब देना आपका आत्मसम्मान नहीं है दोस्तों, वो सिर्फ आपका अहंकार है। आत्मसम्मान होता है अपनी कीमत समझना, अपने समय की, मन की शांति की, अपने कार्यों की कीमत समझना, उन पर ध्यान देना। सड़क पे पड़े हुई कीचड़ पर पैर नहीं रखना। एक बार कीचड़ पर पैर रख दिया, उसकी छाप कपड़ों पे आ गई, दोबारा कूदूंगा, उससे बदला लूंगा, यह आत्मसम्मान नहीं है। सड़क पे कुत्ता भौंक रहा है, उस पर पलट के भौंकना आत्मसम्मान नहीं है। और यहां कुत्तों की बात नहीं कर रहा मैं, कुत्ते तो फिर सभ्यता वाले होते, कुछ इंसानों की बात कर रहा हूं। मल में लौटता हुआ सुअर आपको चैलेंज कर रहा है, लड़के दिखा मुझसे। उस मल में उसके साथ लड़ना आत्मसम्मान नहीं है, वो सिर्फ खोखला अहंकार है दोस्तों। अपनी राह पर आगे बढ़ते रहना, मुस्कुराकर उसको हाथ जोड़ के कहते हैं नहीं नहीं, तू ही सच्चा मलधारी है, मल का विजेता है, मैं तेरे से हार गया। यह समझदारी भी है और आत्मसम्मान भी है, आत्मरक्षा भी है। आगे बढ़ना आत्मसम्मान है, अपने जीवन की कीमत समझकर आगे बढ़ना आत्मसम्मान है दोस्तों। परंतु इसमें एक बात आती है, कोई बिल्कुल सामने ही आ जाए, आगे बढ़ने ही ना दे, फिर निडर हो जाओ, फिर कोई डर नहीं। कितना कुछ गंदा हो जाए, बुरा हो जाए, नुकसान हो जाए, फिर हमला बोल देना है, फिर सोचना नहीं है। कोई सड़क चलता पागल इंसान आपको चार बातें सुना रहा है, चल यार कौन समय खराब करेगा इस पागल के लिए। आपके घर वालों को, पिताजी को, बहन को, मां को, किसी को पीछे से मार दिया या उनसे बदतमीजी कर रहा है, तो कायर नहीं बनना। फिर आत्मसम्मान की बात आ जाती है, फिर फोड़ दो, छोड़ना नहीं है, जो भी अंजाम हो देख लेना। हाँ, जान से मत मारना प्लीज, क्रिमिनल काम मत करना। जो खोखला अहंकार होता है ना, फ्रेजाइल ईगो होती है, जो बहुत आसानी से टूट जाती है, उसे तारीफ चाहिए होती है लोगों की, एप्रिसिएशन चाहिए होता है, उसे मोटिवेशन चाहिए। मैंने कुछ काम किया, किसी ने मेरी तारीफ करी, मुझे कुछ मिला, वो अहंकार है। और आत्मसम्मान का मतलब है कर्म योगी। कोई तारीफ करे, बुराई करे, कुछ करे ना करे, कुछ मिले ना मिले, मेरे को ये कर्म करने हैं, मैं कर्म योगी हूं, ये कर्म करता रहूंगा, निष्ठा से करता रहूंगा। अब चुन लो, आत्मसम्मान को चुनोगे या अहंकार को चुनोगे। इसलिए कह रहा हूं, अपनी हर भावना को, हर सोच को, हर ख्याल को, हर फैसले को इन दो चीजों पर तोल दो, ये मेरा अहंकार है या मेरा आत्मसम्मान है। जीवन बहुत आसान हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, सही हो जाएगा दोस्तों। दो चीजों को, दो भावों को हमेशा साथ में जोड़कर जीना, आपसे मजबूत कोई नहीं होगा। एक तो खुद पर भरोसा होना, सेल्फ फेथ या सेल्फ बिलीफ, और दूसरा है will power, इच्छा शक्ति अपने लिए लड़ने की आखिरी सांस तक, जीने की आखिरी सांस तक। इन दोनों सोच को, ख्यालों को अपने जीवन में बसा लो, ये आपको लोहे का बना देंगे, स्टील का बना देंगे दोस्तों। आपके साथ कोई नहीं खड़ा, अकेले लड़ रहे हो, अनगिनत लोग सामने खड़े हैं तो भी लड़ोगे, सच्चाई के लिए लड़ोगे, सही के लिए लड़ोगे, युद्ध करोगे, अपने लिए लड़ोगे। ध्यान रखना, जो बड़े-बड़े रिवोल्यूशनरी हुए ना, बड़े-बड़े क्रांतिकारी हुए, जिन्होंने दुनिया बदली, उनको हमेशा अकेले शुरुआत करनी पड़ी। ज्यादातर लोगों ने उन्हें क्रिटिसाइज ही किया, गालियां ही दी, पत्थर ही मारे, पर वो खड़े रहे अपने साथ, क्योंकि उन्हें खुद पर भरोसा था, वो क्लियर थे, मैं सही हूं, अपनी जगह सच की राह पर चल रहा हूं। और उनमें आखिरी सांस तक लड़ने की क्षमता थी कि कुछ भी हो जाए आखिरी सांस तक लड़ूंगा, उसके बाद मुझे नहीं पता क्या होगा। इसलिए उन्होंने दुनिया बदल डाली। और इसको दूसरी तरीके से समझाता हूं, कई बार ऐसा मौका आएगा जीवन आपको खाई में धकेल देगा। लिटरली नहीं कह रहा, पर जीवन की खाइयां होती है जहां सब कुछ चले जाता है, बहुत चोटिल हो जाते हो मानसिक तौर पर, ऐसा लगता है सब खत्म हो गया, सारे विषय खराब हो रहे हैं, अब कुछ नहीं हो सकता। उस समय उठना, लड़ना, आगे बढ़ना बहुत कठिन हो जाता है। आपके पास दो ऑप्शन बचते हैं, निढाल बनकर जिंदा लाश बन जाना, सब छोड़ देना, उम्मीद छोड़ देना, बस जीवन व्यतीत कर देना, या लड़ना, उठकर लड़ना, जितना भी लड़ पाओ, जितनी भी ताकत शेष हो उसी में लड़ जाना अपने लिए। उस समय आपकी इच्छा शक्ति, आपकी will power आपको उठाती है, नहीं उठ जितना उठ पा रहा है उठ, नहीं कर्म कर जितना कर पा रहा है कर।
डिप्रेशन में भी एक इंसान फंस जाता है ना तो उसकी विल पावर ही काम आती है। नहीं उठ, कुछ तो कर, हम जिएंगे, हमें जीना ही होगा, आखिरी सांस तक लड़ना ही होगा। ये कमिटमेंट, ये वादा खुद से कर दो दोस्तों आज ही। ये मत सोचो कि आखिरी सांस हो गई तो क्या होगा, मर गया तो क्या होगा, सब खत्म हो गया तो क्या होगा। ये सोचो मैं तो आखिरी सांस तक लड़ूंगा, खुल के लड़ूंगा, अपने लिए लड़ूंगा, उसके बाद जो हो सो। जब भी जीवन में बिल्कुल डाउन एंड आउट होना, सारी उम्मीद खो चुके हो, खुद से सिर्फ एक बात कहना, जीवन एक युद्ध है, बहुत खतरनाक भयंकर युद्ध है। मैं अकेला खड़ा हूं, सामने पूरी सेना, लेकिन ऐसे ही हार नहीं मानूंगा, लड़ूंगा आखिरी सांस तक। देखते हैं कौन जीतता है। मैं जीता तो ये जीत बहुत खास होगी, हारा तो ये हार बहुत खास होगी। जीवन को बहुत ज्यादा सीरियसली मत लो दोस्तों। तुम्हें भली भांति पता है या कुछ भी तुम्हारा नहीं है, कुछ भी परमानेंट नहीं है, स्थायी नहीं है, कुछ भी कभी भी जा सकता है, कुछ भी कभी भी आ सकता है। कितनी मेहनत कर लो हो सकता है फल ना मिले, कितना ही कुछ ना करो हो सकता है फल मिल जाए। सब लोग मतलबी हैं, सब लोग टेम्परेरी हैं, आने जाने हैं। जीवन निरंतर बदल रहा है, शरीर निरंतर बदल रहा है। किसी भी चीज से इतना मत जुड़ो कि पूरा जीवन उससे जोड़ लो कि मैं इसके बिना नहीं जी सकता। किसी का इतना सहारा मत लो कि वो हट जाए तो तुम खाई में गिर जाओ। एहसास करो कोई परिस्थिति आई है बीत जाएगी, समय आया है बीत जाएगा, अच्छाई आई है बीत जाएगी, बुराई आई है बीत जाएगी। नुकसान हुआ है तो फायदा भी होगा, फायदा हुआ है तो नुकसान भी होगा, कोई पोजीशन मिली है तो छिनेगी भी। बहुत कुछ भी चले जाता है तो भी मेरा जीवन चलता रहेगा। लोग सड़कों पे रह के भी जीवित हैं, भयंकर गर्मी सर्दी सब झेल कर भी जीवित हैं, एक एक समय भोजन करके भी जीवित हैं, साफ पानी ना मिलके भी जीवित हैं। मतलब जीवन इतना शक्तिशाली है कि खुद को सस्टेन कर पाए, चला पाए। तो मैं क्यों इतनी चिंता में डूबा हुआ हूं, इतना चिंतित हूं, परेशान हूं, इतना घुसा हुआ हूं जीवन में। थोड़े से कैजुअल हो जाओ, अपने आप ताकत आ जाएगी, आत्मसम्मान आ जाएगा, selfesteem आ जाएगी। छोटी छोटी चीजों को खोने से डरोगे नहीं, छोटी छोटी चीजों को खोने पर प्रभावित नहीं होगे, खुद को कम नहीं समझोगे, जीवन को कम नहीं समझोगे, कमजोर नहीं पड़ोगे। आपकी कहानी का जो मकसद है, जो सेंटर पॉइंट है, वो है आप निरंतर कर्मों के जरिए इस कहानी में चलते जा रहे हो, मन शांत है, चेहरे पर मुस्कुराहट है। इससे बड़ी कोई सफलता नहीं है, इससे बड़ा कोई मकसद नहीं है दोस्तों। इसको सीरियसली लेना है बस, बाकी सबको आड़े हाथ लो, कैजुअली लो, है है नहीं है भाड़ में जा। जो इंसान अपनी जिम्मेदारियों से, अपने कर्मों से हमेशा कमिटेड रहेगा, उनके साथ खड़ा रहेगा, निष्ठावान रहेगा, निरंतरता मेंटेन करेगा, कंसिस्टेंट रहेगा, उसकी selfesteem, उसका आत्मसम्मान हमेशा ऊंचा होगा दोस्तों।
ये बिल्कुल सीधा सीधा रूल है जीवन का। तो अगर आपको अपनी SELF-ESTEEM बढ़ानी है ना, ऊंची करनी है, कर्मयोगी बन जाओ, निष्ठावान बन जाओ। जो भी जीवन ने कर्म सौंपे हैं, जिम्मेदारियां सौंपी हैं, निष्ठा से उनको निभाना है। कितनी कठिन परिस्थिति हो, नुकसान हो जाए, फायदा ना दिखे, कुछ छिन जाए, खो जाए, कर्म करते रहना है। हर दिन सुबह उठते ही आपको एक बात की एक्साइटमेंट होनी चाहिए, शरीर में ऊर्जा है, कर्म कर सकता हूं, जिम्मेदारी निभा सकता हूं, पूरे दिन काम करूंगा, चैन से सो जाऊंगा। अपने काम को सीरियसली लो, चाहे छोटे से छोटी जिम्मेदारी हो, बड़े से बड़ा काम हो, सीरियसली लेना है, निष्ठा से करना है, ढीला नहीं पड़ना, कैजुअल नहीं पड़ना। चाहे अपने जूनियर से पूछा हो, ये काम नहीं हुआ, मुझे दो घंटे में चाहिए ही चाहिए, फिर दो घंटे बाद आप मस्त हो गए। वो आपको क्यों सीरियसली लेगा? पहले इसने मुझे वार्निंग दी, इसने कहा कि दो घंटे में काम होना चाहिए, मैंने कर भी दिया, फिर पूछा ही नहीं। वो आगे से आपके काम को सीरियसली लेगा ही नहीं। खुद को सीरियसली लो, अपनी जिम्मेदारियों को सीरियसली लो। Be particular about your time and daily goals. अपने समय की कीमत समझो। किसी ने किसी समय पे बुलाया उसी समय पे जाओ, और कोई अपने समय पे ना आए तो उसको टोको, बोलो कि समय की कीमत को समझा करिए। तो चाहे परिणाम जो भी हो, परिस्थिति जो भी हो, कुछ मिले ना मिले, ऊंचे उठो ना उठो, कर्म योगी हो तो आत्मसम्मान हमेशा ऊंचा रहेगा, खुद पे हमेशा फक्र रहेगा, गर्व रहेगा। दोस्तों, जितनी जिसकी मदद कर सकते हो इस दुनिया में पैदा होके, उतनी उसकी मदद कर दो। चाहे वो चींटियों को चीनी डालना हो, चाहे भूखे को भोजन कराना हो, किसी का हाथ पकड़ के रोड पार करवानी हो, किसी को पढ़ाना लिखाना हो, किसी को बुरे समय में सपोर्ट करना हो, किसी की बातें सुननी हो, जितना हेल्प कर पाओ कर दो। कल मैं मंदिर में था, एक बूढ़ी स्त्री आरती के समय शायद अपने पति को फोन से दर्शन करा रही थी ईश्वर के। हाथ थक गए उनके, मैंने उनसे फोन ले लिया, कुछ देर मैंने फोन पकड़ लिया। ये इतना नन्ना सा काम करके मुझे बड़ा अच्छा लगा, बड़ी खुशी मिल गई। और ऐसे ही सैकड़ों काम कर डालोगे, अपने आप आत्मसम्मान बन जाएगा। सड़क पे, रास्ते पर इतने एक्सीडेंट विक्टिम्स होते हैं, एक्सीडेंट हो गया, वीडियो बनाने आ जाएंगे बहुत लोग, मदद करो ना। जितनी बार मैंने ऐसे लोगों की मदद करी है, उतनी बार मेरा मन मजबूत हुआ है, मन में ताकत भरी है, खुद से प्रेम हुआ है, मैं किसी काबिल हूं। पौधे हैं, उनको पानी देना ही मदद करना है। मैंने देखा है गार्डन में कुछ लोगों ने सर्दी के समय में कुत्तों के लिए पुराने पुराने गद्दे लगा दिए कि उनको गर्माहट मिल जाए सोने के लिए। बहुत कुछ है करने को, जितना करोगे आत्मसम्मान बढ़ेगा, आपके व्यक्तित्व को, आपके अवचेतन मन को एहसास होगा ये इंसान ऊंचा है, कुछ करने के लायक है। Thank you, all the best.